नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बच्चे का हेड डाउन पोजीशन क्या होता है। अगर बच्चा अपनी सही पोजीशन हेड डाउन पोजीशन में आ जाता है तो महिला को बच्चे की हेड डाउन प्रोसेस चल चालू हो गई है वो कैसे पता चलता है। और कभी साथ साथ में यह भी बताया जाता है कि बच्चा आड़ा है, टेढ़ा है, उल्टा है, और आप भी जानना चाहती है कि आपका बच्चा सही पोजीशन में है कि नहीं, तो आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को चैनल को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं ऐसे कुछ लक्षणों के बारे में जिससे आप पता लगा सकती हैं कि आपके बेबी ने हेड डाउन पोजीशन ले लिया है। तो पहले सबसे पहला लक्षण है कि पेट का आकार बदल जाना। जी हाँ दोस्तों, जब आपकी प्रेगनेंसी में थर्ड ट्राइमेस्टर में बच्चा अपनी सही पोजीशन हेड डाउन पोजीशन पर आ जाता है तब आपके पेट का जो आकार है वो बदल जाता है। मतलब कि नाभि के नीचे का हिस्सा है वो उसमें बहुत भारीपन आ जाता है। इसके लिए आप अपने अड़ोस पड़ोस में महिलाओं से भी या फिर खुद आईने में पेट का शेप देखता हो बदलता हुआ देख सकती हैं। दूसरा पॉइंट है बच्चे की हलचल बदल जाना। दोस्तों, जब बच्चे ने अपना हेड डाउन पोजीशन ले लिया होता है तो माँ को जो बच्चे की हलचल है वो नाभि के निचले हिस्से में ज़्यादा महसूस होगी। वहाँ अगर बच्चा है वो आड़ा है, तिरछा है या फिर उल्टा है तो महिला को है वो बच्चे की जो हलचल है वो नाभि के ऊपर महसूस होगी। यह एक बहुत बड़ा संकेत है जिससे महिला अपने बच्चे के हेड डाउन पोजीशन के बारे में काफ़ी सटीक संकेत है वो मान सकती है। तीसरा लक्षण है कि बच्चे का नॉर्मल पोजीशन में आना। इसका मतलब यह है कि बच्चा जब अपनी हेड डाउन पोजीशन लेता है तभी नॉर्मल डिलीवरी पॉसिबल हो पाती है। ये तो आप सबको मालूम ही है। तो बेबी के हेड डाउन पोजीशन को नॉर्मल पोजीशन ही बोला जाता है। और जब बच्चा नॉर्मल पोजीशन में आ जाता है माँ को बहुत रिलैक्स फील होता है। बच्चे का पूरा वज़न है वो पेट के निचले हिस्से में सिमट जाता है, तो ऊपर के पेट में पूरा खालीपन महसूस होने लगता है। चौथा जो पॉइंट है वो है वाइट डिस्चार्ज आना। दोस्तों, वाइट डिस्चार्ज आना एक बिल्कुल ही नॉर्मल बात है और वो सर्विक्स के खुलने की वजह से भी आ सकता है। वो आपको जो प्रेगनेंसी के टाइम पे जितना आता होगा उससे मतलब थोड़ा ही ज़्यादा आपको थर्ड ट्राइमेस्टर में देखने को मिल सकता है। जब सर्विक्स पर दबाव बढ़ता है ना तो थोड़ा थोड़ा वाइट डिस्चार्ज होता ही है।
दोस्तों, हेड डाउन प्रोसेस एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें नब्बे परसेंट लोग मतलब डॉक्टर से वो आपकी नॉर्मल डिलीवरी की श्योरिटी ले ही लेते हैं। अब बताती हूँ कि जिस किसी महिला का बच्चे ने हेड डाउन पोजीशन नहीं किया है तो वो क्या कर सकते हैं। तो उसके लिए आप एक थोड़ा एक्सरसाइज कर सकती हैं और आप एक्सरसाइज नहीं कर पा रही हैं अपने पेट की वजह से, बढ़ते हुए वजन की वजह से, तो आप एक सुबह सुबह और शाम को थोड़ा टहल भी सकती है। मतलब सुबह को बीस से पच्चीस मिनट और शाम को भी बीस से पच्चीस मिनट। तो इससे क्या होगा कि आपका बेबी का जो हेड डाउन पोजीशन आने में आपको भी थोड़ा हेल्प हो जाएगा। तो दोस्तों, I hope कि आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। चैनल नया है तो मेरे चैनल को आपके प्यार और सपोर्ट की बिल्कुल ज़रूरत है, तो प्लीज़ सब प्यार और सपोर्ट दिखाते हुए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।